नमस्कार, आप देख रहे हैं Mass Comm Junction. मैं डॉक्टर प्रदीप कुमार हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे जर्नलिज्म के एक खास टाइप के बारे में। जी हाँ, Embedded Journalism. हम जानेंगे Embedded Journalism क्या होती है, कब से ये चलन में आई और Embedded Journalism का जो तरीका है वो बाकी तरह की जो पत्रकारिता है उससे कैसे थोड़ा अलग है। तो आइए समझने का कोशिश करते हैं इस टर्म को, embedded journalism. The practice of placing journalists within and under the control of one side's military during an armed conflict. यानी जब वॉर चल रहा होता है, जब युद्ध चल रहा होता है या कोई कॉन्फ्लिक्ट चल रहा होता है, हो सकता है दो देशों के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट लगातार चल रहा है, तो उस दौरान जब उस कॉन्फ्लिक्ट को कवर करने के लिए, उस वॉर की रिपोर्टिंग करने के लिए मिलिट्री यूनिट्स के साथ जब जर्नलिस्ट को अटैच करके भेजा जाता है तो उसको कहते हैं Embedded Journalism. और ये जर्नलिस्ट होते हैं ये कहलाते हैं Embedded Journalist. यानी वॉर जोन में जा करके या कॉन्फ्लिक्ट वाला जो एरिया वहां जा करके जब पत्रकार मिलिट्री यूनिट्स के साथ अटैच होकर के पत्रकारिता करते हैं तो उसको बोला जाता है embedded journalism. Embedded reporters and photographers are attached to a specific military unit and permitted to accompany troops into combat zones. अगर हम बात करें कि Embedded Journalism की ये कब से शुरू हुई, तो हालांकि ऐसा नहीं है कि ये शुरू 2003 में हुई या यूएस और इराक का जो वॉर था उस दौरान शुरू हुई, बल्कि बहुत पुराने समय से ये पत्रकारिता चली आ रही है कि वॉर जोन में रिपोर्टर जाते हैं, कॉन्फ्लिक्ट एरिया में रिपोर्टर जाते हैं, कवर करके आते हैं और उसको सेना का साथ भी मिलता है। लेकिन ये जो पर्टिकुलर टर्म है, इसका जो नाम सामने आया, ये जो चलन में आई या जो टर्म, जो नई टर्म आई जर्नलिज्म में, ये आई 2003 से 11 के दौरान जब यूएस और इराक का वॉर हुआ। उस दौरान हुआ क्या, जो यूएस की आर्मी है उसने लगभग 600 जर्नलिस्ट जो थे, 600 जर्नलिस्ट जो है उनको आर्मी की यूनिट के साथ अटैच करके वॉर जोन में भेजा उसकी कवरेज के लिए। इन जर्नलिस्ट को प्रॉपर ट्रेनिंग भी दी गई वहाँ पे भेजने से पहले कि कैसे वॉर जोन में आपको रिपोर्टिंग करनी है, कैसे सावधान रहना है, कैसे आपको वो जो एक तरह से क्रिटिकल सिचुएशन वहाँ होती है, कैसे वहाँ पे सूचनाएं भी इकट्ठी करनी है और ख़ुद की लाइफ का जो रिस्क है उसको भी आप स्टेक पे ना रखें, कैसे आपको उसको बचना है, कैसे डिफेंड करना है। तो एक तरह से उसको ट्रेनिंग दी गई और उनको अलाउ किया गया अमेरिकन फोर्सेस के साथ उस युद्ध को कवर करने के लिए। जो Embedded Journalism है उस पर थोड़ा एक तरह से डिबेट भी है, एक स्कॉलर्स की डिबेट भी चलती रहती है कि ये ऑब्जेक्टिविटी जो है उसके लिए सही नहीं है। जो आर्मी अपने साथ लेकर के जाती है जर्नलिस्ट को, वो कहीं ना कहीं एक बायस्ड रिपोर्टिंग करते हैं। और जो खासकर जो युद्ध जब चल रहा होता है, जब लोगों तक सूचनाएं पहुंचनी होती हैं कि युद्ध में अंदर क्या चल रहा है, अंदर से जो खबरें बाहर आ रही होती हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि जो खबरें बाहर आती हैं मीडिया में, उससे भी युद्ध कई बार जीते जाते हैं। प्रोपगेंडा कई बार चलता है, इंफॉर्मेशन वॉर कई बार चलता है। तो ऐसा एक तरह शोधार्थियों में एक चर्चा रही, स्कॉलर्स में चर्चा रही कि ये जो है ऑब्जेक्टिविटी जो है उसके सही उसके लिए सही नहीं है। ऑल्दो ये इससे वास्ट कवरेज मिलती है, अंदर तक की खबरें सामने आती हैं, प्रोडक्शन जर्नलिस्ट को मिलती है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं बहुत बार बहुत से पत्रकार युद्ध जब चल रहे होते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि उनको जान गंवानी पड़ती है, उनको लाइफ अपनी रिस्क पर रखनी पड़ती है, तो उस लिहाज से ये ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ एक तर्क ये भी दिया गया कि जो भी कंट्री उनको साथ लेकर के चलता है वो चाहता है कि इंफॉर्मेशन वॉर जो है या प्रोपगेंडा जो है या जो जर्नलिज्म जो है, जो खबरें जिस तरह से आए वो उनके फेवर वाली खबरें कहीं ना कहीं आए, ताकि वो एक तरह से इंफॉर्मेशन वॉर जो है उसको जीत लें और जो काफ़ी बड़ा एक तरह से सपोर्ट मिलता है जो युद्ध चल रहा है उसको भी जीतने में। तो इस तरह से इस पर डिबेट भी है कि ये जर्नलिज्म जो है कहीं ना कहीं सही नहीं है, और दूसरी तरफ कुछ लोग ये कहने वाले भी हैं कि जर्नलिस्ट के लिहाज से, उसकी सेफ्टी के लिहाज से और जो एक वास्ट कवरेज, एक मैक्सिमम कवरेज के लिहाज से ये सही भी है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हमने एक जर्नलिज्म की नई टर्म के बारे में चर्चा की, Embedded Journalism. जी हाँ, journalist those who are attached with military units for the war coverage are embedded journalist, और जो पत्रकारिता वो होती है उसको बोलते हैं Embedded Journalism. तो इसी तरह के कुछ और टर्म्स के साथ हम आपके बीच आते रहेंगे। आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mass Comm Junction. धन्यवाद।